नमस्कार दर्शकों, आज का हमारी चर्चा का विषय है Ovarian cyst. बहुत सारे पेशेंट एक Ovarian cyst की अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट लेकर हमारे पास आते हैं कि हमारी Ovarian cyst है, हमारी surgery कर दीजिए। तो इसके बारे में हमने सोचा कि इस टॉपिक पे हम एक वीडियो बनाएं जिससे हम आपको नॉलेज दें कि हर एक Ovarian cyst की surgery करने की ज़रूरत नहीं है। तो पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि Ovarian cyst की कौन-कौन सी टाइप्स होती हैं। सबसे पहले Ovarian cyst होती है Follicular cyst. Follicular cyst यानी पानी का गोला। अब अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट में अगर Follicular cyst लिखी भी है तो ये जो है ये सिर्फ अपना बनता हुआ अंडा भी हो सकता है। हर एक लेडी जिसका menstrual cycle 28 डेज़ का होता है उसकी अगर सेकेंड डे ऑफ पीरियड्स पे हम स्कैन करेंगे तो कोई सिस्ट नहीं होगी, और अगर हम उसका फोर्टीन्थ फिफ्टींथ डे पे स्कैन करेंगे तो उसके एक पानी का गोला दिखेगा जो उसका बढ़ता हुआ एग होगा, और 21वें दिन वही एग फूटा होगा और उसकी सिस्ट बनी हुई होगी। तो हर एक लेडी के पीरियड के हिसाब से जब जब स्कैन होगा तो उसकी ओ-, जो ovary है उसमें एक सिस्ट टाइप स्ट्रक्चर नज़र आएगा, जो, जो फिजियोलॉजिकल है, यानी कि जो नॉर्मल है, जो होना चाहिए और मिलेगा। तो ये जो Follicular cyst है, जब भी किसी अल्ट्रासाउंड के डायग्नोसिस में Follicular cyst होती है तो हम सबसे पहले लेडी से पूछते हैं कि आपका डे ऑफ साइकिल क्या था जब आपका अल्ट्रासाउंड हुआ था, और अगर वो फोर्टीन फिफ्टींथ डे है तो वे तो नॉर्मल है। और फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट लेडीज़ में ऐसा पानी का गोला नजर आएगा। और इस, इसका मतलब ये नहीं है कि हम अब हर ये सिस्ट निकालते रहेंगे या इसका ऑपरेशन करते रहेंगे, हमें सिर्फ लेडी को काउंसलिंग ही करनी है कि आपको इसकी surgery की ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद 21वें दिन से लेकर और पीरियड आने से पहले तक जो है इसमें ही एक हेमरेज टाइप की सिस्ट या Corpus luteum cyst नज़र आती है, जिसको भी रिमूवल की ज़रूरत नहीं होती। अब कई बारी क्या होता है, दूसरी जो कैटेगरी है उसको हम बोलते हैं हेमरेजिक सिस्ट। हेमरेजिक सिस्ट यानी कि जो, अ, Ovarian cyst होती है, यानी कि जो एग या Follicular cyst होती है, इसमें कई बारी ब्लड इकट्ठा हो जाता है। तो जब ये ब्लड इकट्ठा हो जाता है तो ये हेमरेजिक सिस्ट कहलाती है। इसमें जो है ब्लड इकट्ठा हुआ होता है और ये सिस्ट जो है इसकी भी surgery करने की ज़रूरत नहीं है। इसको सिर्फ हम हेमरेजिक सिस्ट को फॉलो करते रहते हैं, दोबारा दोबारा अल्ट्रासाउंड करके, आ, 3 महीने बाद 6 महीने बाद अल्ट्रासाउंड करके चेक करते रहते हैं कि हाँ क्या ये सिस्ट गायब हो गई है कि नहीं। जैसे कि हमारे चोट लग जाए तो हमारे जो जख्म हो जाता है, ब्लड इकट्ठा हो जाता है, तो वह ब्लड कुछ समय के बाद खाली हो जाता है या गायब हो जाता है। इसी तरह अगर ovary में भी ब्लड इकट्ठा हो जाता है तो वो कुछ समय के बाद अपने आप ही बॉडी उसको करेक्ट कर लेती है। तो Follicular cyst और हेमरेजिक सिस्ट दो ऐसी सिस्ट हैं जिनमें बिल्कुल surgery करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आती हैं जो पैथोलॉजिकल सिस्ट होती हैं, यानी कि एंडोमेट्रोटिक सिस्ट और चॉकलेट सिस्ट। जो चॉकलेट सिस्ट या एंडोमेट्रोटिक सिस्ट है वह कई बार हेमरेजिक सिस्ट जैसी ही दिखती है, पर उसकी अल्ट्रासाउंड पिक्चर थोड़ी अलग होती है। अल्ट्रासाउंड के ऊपर उसकी थोड़ी ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस होती है, ऐसे मैट फिनिश जैसी अपीयरेंस होती है, तो हमें पता चलता है कि यह हेमरेजिक सिस्ट नहीं है, ये चॉकलेट सिस्ट है। हर एक चॉकलेट सिस्ट को भी ऑपरेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये छोटी है और कोई सिम्टम्स नहीं कर रही है तो हम इसको नहीं रिमूव करते, मगर फिर भी अगर किसी को एंडोमेट्रोटिक सिस्ट का डायग्नोसिस बना है तो उसको ज़रूर डॉक्टर को जाके मिलना चाहिए कि इसके बारे में आगे क्या-क्या कर सकते हैं। जो चॉकलेट सिस्ट है वह गंदा ब्लड इकट्ठा हुआ होता है, जिसके कारण जो है लेडी को पीरियड्स के दौरान पेन होती है और, और भी सिम्टम्स होते हैं जिसमें ये सिस्ट को कई बार मैनेज करने की ज़रूरत होती है। उसके अलावा जो होते हैं ओवेरियन ट्यूमर्स होते हैं, यानी कि डर्मोइड सिस्ट या सिस्टेडिनोमास। अब कोई भी सिस्ट जो बहुत बड़ी है, जिसके अंदर सेप्टा है, जिसकी वॉल थिक है और या फिर जिसके अंदर थोड़े अजीबोगरीब टाइप के स्ट्रक्चर्स नज़र आ रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिखा होता है, ऐसी जो सिस्ट हैं डर्मोइड सिस्ट या सिस्टेडिनोमास, म्यूसिनस, सीरस सिस्टेडिनोमास, ऐसी सब सिस्ट की surgery होनी चाहिए और कुछ टेस्ट भी होने चाहिए जिनसे पता लगता है कि उनकी ओरिजिन क्या है। तो अगर मान लीजिए अल्ट्रासाउंड में फाइव सेंटीमीटर से कोई भी बड़ी सिस्ट है तो इसमें जो है डॉक्टर की सलाह की ज़रूरत है और अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाकर सलाह मशवरा करना चाहिए। फाइनली अगर सिस्ट है तो दूरबीन से ही इसका ऑपरेशन हो सकता है, इसमें पेट खोलकर surgery करने की ज़रूरत नहीं है और दूरबीन से काफ़ी बड़ी-बड़ी सिस्ट में भी ऐसी सिस्ट का जो है बहुत अच्छा इलाज हो जाता है। इन द एंड मैं यही कहना चाहूँगी कि हर एक Ovarian cyst की surgery की ज़रूरत नहीं है। बड़ी सिस्ट में लाइटली भी नहीं लेना चाहिए, डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। और अगर आपको इसके बारे में कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।